हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका टारगेट एसएससी 2020 में। आज हम डिस्कस करेंगे एडिटोरियल सेक्शन को और कल से जो है डेली आपका एडिटोरियल सेक्शन स्टार्ट होगा। आज मैं एक ही एडिटोरियल कराऊंगा, तो कमेंट सेक्शन बताना कि एडिटोरियल यहाँ पे सही है नहीं है डेली, और टाइमिंग हम यहाँ पे कर लेंगे मॉर्निंग वाली टाइम। तो एडिटोरियल क्यों यहाँ पे करना चाहिए? एडिटोरियल से यहाँ पे तीन काफ़ी यहाँ पे फ़ायदे इसके रहेंगे। रीडिंग सेक्शन में काम आएगा, साथ में आपका इसकी वजह से डेली रीडिंग होगी, आपका CLOZE में यहाँ पे इसका यूज़ होता है, COMPREHENSION सही होगा और साथ में जो अंडरस्टैंडिंग है वो यहाँ पे सही होता है। इसके अलावा इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इससे vocab आपका कवर होता है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये रहता है आपका एडिटोरियल वाला सेक्शन और डेली आपका रीडिंग वाला। तो कल से हम मॉर्निंग में यहाँ पे कवर कर लेंगे। आज हम एक एडिटोरियल करेंगे, कल से हमारे डेली जो है दो ये एडिटोरियल हमारे रहेंगे। तो कहीं ना कहीं टाइम यहाँ पे मैं दूंगा, तो इंपॉर्टेंस ये रहेगा कि डेली आप एडिटोरियल सेक्शन को करो, पहले खुद से पढ़ना उसके बाद समझना इस चीज़ को, और यहाँ से आपका अंडरस्टैंडिंग सही होगी तो कहीं ना कहीं COMPREHENSION में एक्यूरेसी बहुत आता है और CLOZE में भी यहाँ पे। तो CLOZE COMPREHENSION का जिसका भी प्रॉब्लम है कंटिन्यू जो है रीडिंग करना है, दो एडिटोरियल डेली करना है, उसके बाद उसके vocab नोट करना है और साथ में उन्हें लर्न करना है। तो सबसे पहले हम इसके vocab की बात करें। हमारा एडिटोरियल रहेगा आज का लिमिटेड गेंस, यानी ऑन ओमिक्रॉन जो रिस्क है, यानी ओमिक्रॉन के ऊपर है जो वायरस चल रहा है इसके ऊपर है, इसके रिस्क की बात कर रहा है। आ, सबसे पहले हम इसके vocab वाले सेक्शन को देखें तो क्या यहाँ पे vocab सेक्शन क्या कहता है। तो फर्स्ट इसका है श्राउडेड इन सिक्रेसी का मीनिंग क्या होता है। श्राउडेड इन सिक्रेसी का मतलब होता है टू बी वेरी सीक्रेट और मिस्टीरियस, किसी चीज़ को मिस्टीरियस रखना या सीक्रेट रखना। स्पेसिमेन जो नाउन की तरह यूज़ होता है, ए स्मॉल अमाउंट ऑफ ब्लड, इसे कहते हैं स्पेसिमेन, मतलब एक स्मॉल अमाउंट ऑफ ब्लड या फिर यूरिन यूज जो टेस्टिंग के लिए यूज़ करते हैं, टेस्ट के लिए। थर्ड होता है इनकॉन्ग्रेस, ये हमारा एडजेक्टिव फॉर्म में यूज़ आता है, ओ यू एस आता है जहाँ पे एडजेक्टिव फॉर्म यूज़ होगा। अनयूजुअल और डिफरेंट फ्रॉम आप कह सकते हो, what is around और from what is generally happening, यानी असंगत है, बिल्कुल ही आपका मेल नहीं खाता, बेमेल आप कह सकते हो, या फिर बेतुका जो आप कह सकते हो इसका मीनिंग आता है। काउंटर प्रोडक्टिव का मीनिंग क्या होता है? काउंटर काउंटर प्रोडक्टिव का मतलब होता है बिल्कुल आपकी अपोजिट जो होता है। काउंटर प्रोडक्टिव मतलब एडजेक्टिव फॉर्म में यूज़ होता है, इसका मतलब होता है having the opposite the desire effect, बिल्कुल इसका प्रतिकूल इफेक्ट यानी उल्टा जो इफेक्ट पड़ता है इसका। अंड अन अंडरस्कोर्स का यहाँ पे वर्ब फॉर्म में यूज़ होता है, इसका मतलब होता है किसी के इंपॉर्टेंस को कम करना, to emphasize the importance something. और इनडिस्क्रिमिनेट का यहाँ पे एडजेक्टिव फॉर्म में यूज़ होता है, जिसका मतलब होता है कि डन एट रैंडम या फिर विदाउट केयरफुल जजमेंट, यानी बिना सोचे समझे कोई डिसीजन लेना, इनडिस्क्रिमिनेट आप कह सकते हो, वो जजमेंट रहता है। सेवरिटी जो नाउन फॉर्म में यूज़ होता है, इसका मीनिंग क्या होता है? इसका मतलब होता है the seriousness of something bad और अनप्लेजेंट, किसी चीज़ की तीव्रता को ये बताता है या सीरियसनेस को बताता है किसी चीज़ की कि वो चीज़ अनप्लेजेंट है या बैड है और कितना है कैसा है, वो चीज़ें बताता है सेवरिटी। तो नाउन फॉर्म में यूज़ होता है। तो ये आपका vocab सेक्शन था जो इसमें यूज़ होगा आपका एडिटोरियल में। तो इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पे vocab, टोटल हमारे इसके अंदर vocab थे सेवन, ठीक है, प्लस आपके कुछ कुछ यहाँ पे आपका एडिटोरियल सेक्शन में आएगा। तो एडिटोरियल स्टार्ट करते हैं यहाँ पे, और COMPREHENSION जिस हिसाब से हम करते हैं उसी हिसाब से हम इसे करेंगे यहाँ पे, और कोशिश करेंगे कम टाइम में ज़्यादा करने का। एडिटोरियल यहाँ पे जब पढ़ना है तो वहाँ पे एक एक वर्ड का मीनिंग जानना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो इंपॉर्टेंट है कि वो एडिटोरियल क्या कहना चाह रहा है उसे समझना इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
तो यहाँ पे सपोर्ट यहाँ पे चाहिए, तो जो जो चाहता है कंटिन्यू यहाँ पे एडिटोरियल सेक्शन स्टार्ट हो। और कल से हमारे दो एडिटोरियल होंगे, कोशिश करूँगा कम टाइम में कराने की, जैसे कॉम्प्रिहेंसिव करते हैं वैसी टाइप से हम करेंगे। एग्जैक्ट उसका मीनिंग जानेंगे कि उस एडिटोरियल का कहना क्या चाह रहा है, क्या क्या उसमें बोला गया, क्या क्या चीज़ें वहाँ पे डिस्कस हुई, इन सभी चीज़ों को, ठीक है। तो बता देना कमेंट सेक्शन में। बाकी ये डेली यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा एडिटोरियल कल से डेली आपका। तो स्टार्ट करते हैं आपका एडिटोरियल सेक्शन आज का क्या है। फर्स्ट आपका है, if China was severely criticise for keeping the SARS C O V two outbreak that began in November 2019 shrouded in secrecy and for sharing the genetic sequence on a public database only on January 12 2020, यहाँ तक आपका फर्स्ट है। If China was severely criticise, अगर चाइना जो है सेवरली क्रिटिसाइज था किसके लिए, फॉर कीपिंग रखने के लिए the S A R S जो सी ओ वी टू था आउटब्रेक जो कि स्टार्ट हुआ था डैट बिगेन इन नवंबर जो में 2019 में जो स्टार्ट हुआ था, श्राउडेड इन सीक्रेसी, उसने उसे क्या रखा था, एक रहस्यमय तरीके से उसने उसे छुपा कर रखा हुआ था। इसके बारे में चाइना जो है, इस वजह से चाइना को क्या किया गया था, सेवरली क्रिटिसाइज किया गया था। आगे बोल रहा है एंड फॉर, और किसके लिए, एंड फॉर शेयरिंग, शेयरिंग करने के लिए द जेनेटिक सीक्वेंस को ऑन ए पब्लिक डाटाबेस में ओनली ऑन कब, जनवरी ट्वेल्व ट्वेंटी ट्वेंटी में। और इसको इसके बारे में उसने शेयर किया था, आ, इसके जो जेनेटिक सीक्वेंस है उसने उसे शेयर किया था पब्लिक डाटाबेस पे कब, ट्वेल्व जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी। अब देखो चाइना को क्रिटिसाइज़ क्यों किया गया था, क्योंकि जो सार्स कोविड नाइन्टीन आउटब्रेक हुआ था कब हुआ था, नवंबर 2019 को, और इन्होंने इसके जेनेटिक सीक्वेंस को पब्लिक डाटाबेस में कब इन्होंने इसे शेयर किया था, जनवरी ट्वेल्व, यानी कहीं ना कहीं नवंबर में ये आउटब्रेक हुआ था और जनवरी में इन्होंने इसे शेयर किया था, नहीं दो महीने बाद। इस दो महीने के यहाँ पे डिले इतना हुआ, दो महीने का बाद का, इस वजह से इसे सेवरली क्रिटिसाइज़ किया गया था किसी चाइना को। इसके बाद आगे क्या कह रहा हो, आगे वो कह रहा है कि कंट्रीज़, जो कंट्रीज़ है डैट आर ट्रांसपेरेंट, जो कि मतलब उन कंट्रीज़ की बात करें जो ट्रांसपेरेंट है, जो क्लियर हैं, स्पष्ट हैं, अपना जो भी होता है वो हर एक चीज़ बताने के लिए, एंड क्विक एंड शेयरिंग, और किस चीज़ के लिए क्विक मतलब जल्दी से शेयर करने में, विटाल इन्फॉर्मेशन, विटाल का मतलब क्या था, जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को शेयर करने में उन कंट्रीज़ की बात करें जो ट्रांसपेरेंट है और अपनी इन्फॉर्मेशन जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है उन्हें शेयर करते हैं जल्दी, आर नॉट रिवॉर्डेड, यानी उन्हें सम्मानित नहीं किया गया। जिस टाइप से ये बात करा कि चाइना को क्रिटिसाइज़ किया गया था किस चीज़ के लिए, कि नवंबर में उनका जो सार्स वो नवंबर में आया था, उन्होंने उस चीज़ के बारे में पब्लिक डाटाबेस में कब बताया, जनवरी, दो महीने के बाद। लेकिन वो बात करा कि इस तरह से और कंट्री को सम्मानित भी किया जाना चाहिए। जिस हिसाब से चाइना को क्रिटिसाइज़ किया गया, इसका मतलब इसका अपोजिट क्या होना चाहिए कि जो कंट्रियों ने अपनी इन्फॉर्मेशन को जल्दी से शेयर किया और जो ट्रांसपेरेंट हैं उनको क्या करना चाहिए था, रिवॉर्ड यानी सम्मानित किया जाएगा। लेकिन क्या कह रहा, बट आर पनिश, लेकिन उन्हें क्या किया गया, उन्हें पनिश्ड किया गया था, उन्हें पनिश्ड किया गया, बल्कि आ, उन कंट्रियों को भी पनिश्ड किया गया, उन्हें सम्मानित करने की बजाय जो है उन्हें पनिश किया गया, ये यहाँ तक कह रहा है। अब आगे देखो, after the first infection by a new variant it has 32 mutations in the spike protein alone was confirm from a specimen collected On November 9, Botswana and South Africa diligently posted its genetic sequence on the public database on November 23. यहाँ तक देखो, after the first infection, first infection के बाद बाई अ न्यू वेरिएंट के द्वारा इट हैज़, इसमें क्या था, 32 म्यूटेशन था, मतलब ये बहुत तेज़ी से फैलने वाला वायरस था। वॉज कंफर्म, कंफर्म किया गया ये किसके द्वारा, फ्रॉम ए स्पेसिफिक स्पेसिमेन, अभी हमने किया था एक ब्लड सैंपल एक टाइप से नमूने के तौर पे कलेक्टेड किया गया था इसको, जो नवंबर 9 में किसके द्वारा, बोत्सवाना और साउथ अफ्रीका के द्वारा, ठीक है। डिलीजेंटली उन्होंने क्या किया, डिलीजेंटली मतलब मेहनत, डिलीजेंट का यहाँ पे सिनोनिम पूछा हुआ था, मेहनत करना, हार्ड वर्किंग, एक टाइप से सही मेहनत तरीके से उन्होंने इसे पोस्ट किया था, इसकी जो जेनेटिक सीक्वेंस को on the database, public database पर ऑन नवंबर 23 में। अब यहाँ पे देखो कि इनको वो सम्मानित करने की बात कर रहा था कि इससे पहले हमने बात करी थी कि कुछ कंट्रियाँ ऐसी हैं जो ट्रांसपेरेंट है और जो विटाल इन्फॉर्मेशन है उन्हें वो शेयर करते हैं क्विक यानी जल्दी से। उन्हीं में दो कंट्री यानी इन दोनों की बात कर रहा है, बोत्सवाना और साउथ अफ्रीका की, कि इन्होंने जो सैंपल थे वो कलेक्ट किए थे कब, नौ नौ नवंबर को, और इसे उन्होंने पब्लिक डाटाबेस पर आ, उन्होंने इसे क्या किया था, पोस्ट किया था इसके जेनेटिक सीक्वेंस को पब्लिक डाटाबेस पर 23 नवंबर को, जबकि चाइना ने कब किया था, दो महीने बाद। इन्होंने 9 नवंबर को कलेक्ट किया सैंपल और 23 नवंबर को इन्होंने इसे पब्लिक डाटाबेस पे क्या किया, इसे इसके जेनेटिक सीक्वेंस को पोस्ट किया था। ये इसलिए इन्हें कह रहा है कि कुछ कंट्री ऐसी है जो क्विक शेयर करते हैं अपनी जो विटाल इन्फॉर्मेशन है उसे। इसके बाद देखो इंस्टेड यानी इसके बावजूद क्या हुआ कि वहाँ पे बल्कि उन्हें सम्मानित करने के बजाय ये क्या करें, इंस्टेड इन्होंने क्या कर दिया, ट्रैवल बैन कर दिया। Now imposed on South Africa में इन्होंने ट्रैवल को क्या कर दिया, बैन कर दिया। And a few other African country, और कुछ जो है और जो अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं are not only are not only incongruous का मतलब क्या था, इनकॉन्ग्रेस अभी हमने क्या था जो बिल्कुल ही असंगत है, बेमेल है, बेतुका है, और वो केवल क्या है, और जो कुछ कंट्रीज हैं उनकी भी बात कराए कि ये सब क्या है, ये सब मतलब ट्रैवल बैन कर देना है, मतलब इन्फॉर्मेशन को एक तो क्विक इन्फॉर्मेशन जो विटाल इन्फॉर्मेशन वो आपको दे रहे हैं, और उसके बावजूद आप क्या करें वहाँ पे उन्हें सम्मानित करने के बजाय आप वहाँ के जो ट्रैवल हैं, ट्रैवल्स हैं उन्हें आप बैन कर रहे हो। और ये सब वो कह रहा है कि are not only incongruous, ये बेमेल या फिर एक बिल्कुल ही असंगति नहीं है, but can actually be counter productive, बल्कि ये बिल्कुल ही अपोजिट भी है, इसके बिल्कुल ही सम्मानित करने के चाहिए, लेकिन वो क्या कर रहे हैं, उन्हें पनिश कर रहे हैं, बिल्कुल ही क्या है, काउंटर प्रोडक्टिव है। इसका मीनिंग देखो उन्हें ठीक है, काउंटर सच रैश डिसीजन, और इस टाइप के जो लापरवाही वाली जो डिसीजन है या फिर कह सकते हो जो तुरंत लिए वाले लिए जाने वाले जो डिसीजन है वो क्या करेंगे, डिस इनसेंसिटिवाइज करेंगे कंट्री को, यानी कुछ कंट्रियों को क्या करेंगे वो, कंट्रियों कंट्री को क्या करेंगे वो हतोत्साहित करेंगे, यानी डिस्करेज करेंगे एक टाइप से, ठीक है। मतलब आगे से अगर इस टाइप के जो डिसीजन है, जो तुरंत लेने वाले डिसीजन है, इसकी वजह से जो कंट्री है उन कंट्रियों की बात कर रहा है जो एक तो ट्रांसपेरेंट है और अपनी इन्फॉर्मेशन को वो जल्दी से, जो विटाल इन्फॉर्मेशन है उसे वो जल्दी से क्या करते हैं, शेयर करते हैं। तो इन आ, ऐसे जो डिसीजन है इसकी वजह से क्या हो जाएंगी कंट्रियाँ, क्या हो जाएंगी, हतोत्साहित हो जाएंगी एक टाइप से, वो इन्फॉर्मेशन को नहीं देंगी। फ्रॉम प्रॉम्प्टली रिपोर्टिंग यानी तुरंत रिपोर्ट करने से या करने से और शेयर करने से जो विटाल डाटा है, इंपॉर्टेंट डाटा है, उसको विद ह्यूज पब्लिक हेल्थ के इम्प्लीकेशंस है उसके साथ, पर्टिकुलरली अगर बात करें किसके दौरान, ड्यूरिंग द पेंडेमिक के दौरान। तो अगर ऐसे डिसीजन ये लेते हैं तो इसकी वजह से जो कंपनी, जो कंट्रीज़ हैं, जो देश हैं, जो अपनी, जो एक तो ट्रांसपेरेंट है और जो अपनी इन्फॉर्मेशन को तुरंत शेयर करते हैं, जो विटाल इन्फॉर्मेशन होते हैं ड्यूरिंग द पेंडेमिक के दौरान जो है, तो वो क्या करेंगी, वो भी अपनी जो इन्फॉर्मेशन है उसे शेयर करना बंद कर देंगी। ये सब वो कह रहा है कि इसके बाद वो क्या कह रहा है, द डेमोन्स्ट्रेशन, द डेमोन्स्ट्रेशन, जो डेमोन्स्ट्रेशन है किसके द्वारा, बाई बोट्सवाना और साउथ अफ्रीका का, ऑफ their capability, जो उनकी कैपेबिलिटी है, क्षमता है, और कैपेबिलिटी किस चीज़ की, टू क्विकली यानी तुरंत जो है डिटेक्ट करने का। देखो अभी हमने इससे पहले क्या था कि नौ नवंबर को उन्होंने क्या किया था, उसे कलेक्ट किए थे सैंपल, और तेईस नवंबर को उन्होंने इसे पब्लिक डाटाबेस पे इसके जेनेटिक सीक्वेंस को क्या कर दिया था, पब्लिक डाटाबेस पर पोस्ट कर दिया था। यानी इन्होंने जो है बोत्सवाना जो साउथ अफ्रीका का है उनकी कैपेबिलिटी, कैपेबिलिटी ये थी कि उन्होंने क्या करते हैं, वो क्विकली यानी डिटेक्ट किया उन्होंने न्यू वेरिएंट्स को थ्रू, किसके दौरान, किसके थ्रू, सुपीरियर, सुपीरियर सर्विलेंस, यानी बहुत अच्छी जो उनकी सर्विलेंस है, मतलब एक टाइप से उसके द्वारा उन्होंने क्या किया है, इसको क्विकली, क्विकली इन्होंने डिटेक्ट किया था न्यू वेरिएंट्स को, और और किसके, बाय वह जेनोमिक जो सीक्वेंस है। नीड्स तो भी ज़रूरत है कि उन्हें सम्मानित किया जाना चाहिए और वहाँ पे थ्रू इन्हेंस यानी बढ़ाना चाहिए, वहाँ पे क्या वैक्सीन्स को एक्सेस, वैक्सीन्स को वहाँ पे बढ़ाना चाहिए। तो क्या करने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए अफ्रीका को, और इससे क्या होगा एंड का क्या और क्या करना चाहिए, cut the risk of new variant, और जो न्यू वेरिएंट्स का जो रिस्क है उसे क्या करना चाहिए, कम करना चाहिए। तो इस टाइप से अफ्रीका, बोत्सवाना और जो साउथ अफ्रीका है उन्होंने उनकी जो कैपेबिलिटी है उन्होंने क्विकली डिटेक्ट किया न्यू वेरिएंट्स को, तो इसके लिए उन्हें क्या करना चाहिए, और ये सब क्या हुआ उनका किसके कारण, सुपीरियर जो उनका सर्विलेंस है उसके कारण हुआ, तो इसकी वजह से उन्हें सम्मानित भी करना चाहिए और वहाँ पे वैक्सीन को बढ़ाना चाहिए ताकि वो जो प्रोटेक्ट किया जाए और जो उसका रिस्क है न्यू वेरिएंट्स का उसे रोका जाए, कम किया जाए। इसके बाद देखो आगे क्या कह रहा है, आगे कह रहा है कि ऑन नवंबर, अगर नवंबर की बात करता है, इसके बाद यहाँ पे ये रहा ऑन नवंबर थर्टी की बात कर रहा है, द नीदरलैंड, जो नीदरलैंड है उन्होंने रिपोर्ट किया, रिपोर्ट किया था डैट की सैंपल जो कलेक्ट किया था उसने नवंबर नाइनटीन और ट्वेंटी थ्री को, ठीक है, नीदरलैंड की बात कर रहा है जो उसने सैंपल कलेक्ट किए थे नाइनटीन नवंबर और ट्वेंटी थ्री नवंबर को, before South Africa announce, South Africa के अनाउंस करने से पहले इट्स फाइंडिंग जो उसके परिणाम है एंड द ट्रैवल, और जो ट्रैवल बैन किया था इसके इफेक्ट के कारण, ठीक है, वर द ओमिक्रॉन वेरिएंट, यानी नीदरलैंड ने साउथ अफ्रीका से पहले जो, साउथ अफ्रीका ने इससे पहले जो आ, क्या किया था, अनाउंस किया था इसके फाइंडिंग या फिर आ, जो ओमिक्रॉन वेरिएंट के बारे में, नीदरलैंड ने कह रहा है कि और जो नीदरलैंड ने जो सैंपल क्रैक कलेक्ट किए थे 19 और 23 नवंबर को, उन्होंने बताया कि ये भी क्या था, वर ऑफ ओमिक्रॉन वेरिएंट। तो ये भी उन्होंने बताया कि ये क्या है, ये भी ओमिक्रॉन वेरिएंट के ही उन्होंने बताया कि ये सैंपल है। यानी उन्होंने कहा कि साउथ अफ्रीका से पहले अनाउंस करने से पहले भी उन्होंने 19 और 23 नवंबर को इन्होंने बताया कि जो सैंपल उन्होंने कलेक्ट किए थे वो भी उन्होंने बताया कि वो क्या थे, वर द ओमिक्रॉन वेरिएंट के थे। वाइल जबकि इट इज़ अनक्लियर. अब देखो यहाँ पे कंफ्यूज होने, यानी यहाँ पे अनक्लियर हो गया, क्या चीज़ अनक्लियर हो गया, साउथ बोट्सवाना और साउथ अफ्रीका ने जो सैंपल दिए थे वो भी ओमिक्रॉन, ओमिक्रॉन जो वेरिएंट उसके थे, और जो नीदरलैंड ने सैंपल दिए वो भी किसके थे, ओमिक्रॉन वेरिएंट के। अब यहाँ से अनक्लियर है कि जो नीदरलैंड वाले पीपल हैं, यानी it while it is unclear, unclear है कि वाइल वेदर दीज पीपल जो लोग हैं हैड ऑल्सो विजिटेड, इन्होंने विजिट किया होगा साउथ अफ्रीका में, तभी इनके, तभी इनसे क्या आया, तभी जो इन पे क्या आया, ओमिक्रॉन वेरिएंट यहाँ पे नीदरलैंड में आया होगा, ठीक है, क्योंकि नीदरलैंड वालों ने इससे पहले क्या किया होगा, विजिट किया होगा साउथ अफ्रीका और वहाँ से वो वायरस उनके साथ आया होगा। तो ये चीज़ वो बोल रहा है कि 14 ऑफ 61 पैसेंजर्स, एक 61 में से जो 14 पैसेंजर थे वो लौटे थे, वापस आए थे कहाँ से, साउथ अफ्रीका से, कब, नवंबर 26 को। एंड हु टेस्टेड, उन्होंने टेस्ट किया गया तो वो पॉजिटिव पाए जाए, पाए गए ऑफ किसके लिए, फॉर किसके लिए, ओमिक्रॉन के लिए, और जिसमें जो शो कर रहा था डिफरेंट स्ट्रैंड उनमें शो कर रहा था, ठीक है। तो 61 में से 14 जो पैसेंजर साउथ अफ्रीका से वापस आए थे तो 26 नवंबर को, तो उन्हें जब टेस्ट किया गया तो उन्हें ओमिक्रॉन वायरस उनमें पाया गया, वो भी डिफरेंट स्ट्रेंथ की। एंड दिस सजेस्ट, जो सजेस्ट करता है डैट की जो पीपल थे, जो लोग थे, वर प्रोबेबली, वो संभवतः हो सकते हैं क्या, इन्फेक्टेड, अलग अलग वो इन्फेक्टेड हो सकते हैं। और इसके अलावा वो कह रहा है कि इन्फेक्टेड हो सकते हैं किससे, फ्रॉम डिफरेंट सोर्सेज से और इन डिफरेंट लोकेशंस पे, ठीक है। तो यहाँ पे और ये आपका पैसेज था जहाँ पे मैंने बताया, यहाँ पे थोड़ा सा अभी यहाँ फर्स्ट क्लास है तो उतना मैंने डिटेल में यहाँ पे नहीं बताया और ना ही एक एक लाइन का मीनिंग। कल से जब हम करेंगे तो आज सिर्फ ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ शॉर्ट में ताकि कल से आप सब रेडी रहो और कल से हम ये जो एडिटोरियल है, दो एडिटोरियल करेंगे, वो भी ज़्यादा टाइम, टाइम के हिसाब से करेंगे, कोशिश करेंगे उसका मीनिंग को समझने की, क्या वो एडिटोरियल कहना चाह रहा है, क्योंकि कॉम्प्रिहेंसिव में हमें एक तो कम टाइम में करना होता है और ज़्यादा करना होता है, तो इस हिसाब से भी ये रहता है। तो यहाँ पे मैंने फर्स्ट पैसेज यहाँ पे बता पढ़ा दिया आपको, फर्स्ट पैसेज किस हिसाब से मैं कराऊंगा, कैसे कराऊंगा, तो वो चीज़ मैंने बता दिया। बाकी सही लगता है तो हम कंटिन्यू करेंगे, बट लेकिन आ, कल थोड़ा और मैं यहाँ से करेंगे स्टार्टिंग का एडिटोरियल को और टाइम लेके हम करेंगे, तो कोशिश करेंगे अच्छे से करने की। और बाकी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या क्या यूज़ इसके हैं एडिटोरियल के, क्या क्या चीज़ यहाँ से आपको मिलेगा, vocab सेक्शन हो गया, कॉम्प्रिहेंसिव सेक्शन सही होगा, साथ में रीडिंग स्किल यहाँ पे डे, डेली सही होगी, रीडिंग हो जाएगी इसी बहाने, क्लोज में काफ़ी मदद मिलेगी, साथ में जो फ्रेजेस यहाँ पे काफ़ी मिलते हैं, ठीक है। तो काफ़ी चीज़ें। बाकी इससे आगे ये वाला जो पैसेज है ये एक बार पढ़ लेना कि Belgium and Germany to have, उन्होंने भी रिपोर्ट किया था द प्रेजेंस ऑफ किसका प्रेजेंस वेरिएंट का जो प्रेजेंस के बारे में वेल बिफोर साउथ अफ्रीका से पहले, इससे पहले साउथ अफ्रीका ने आ, क्या कर दिया था, इसके बारे में अनाउंस कर दिया था। इवन if या क्या इसके बावजूद क्या हुआ कि ओमिक्रॉन जो वेरिएंट है did not emerge, जो सामने नहीं आया था यूरोप में, and the presence of the variant का बिफोर साउथ अफ्रीका से पहले नोटिफाई किया गया था इसे, एंड द ट्रेवल जो ट्रेवल बैन किया गया था स्ट्रांगली सजेस्ट करता है कि जो वेरिएंट थे वो ऑलरेडी वो पहले ही फैल चुका था, स्प्रेडिंग सब कुछ यूरोपियन कंट्रीज़ में। इट ये it also reflect, ये रिफ्लेक्ट करता है द रिलेटिवली पुअर सर्विलेंस को, इसके कारण इन प्लेस वहाँ पे एंड there when compare करते हैं किसकी, टू अफ्रीकन कंट्रीज़ की जो बोत्सवाना और साउथ अफ्रीका, उनका जो सर्विलेंस था वो कैसा था, उनका सर्विलेंस था सुपीरियर सर्विलेंस, और इनका क्या है, इनका सर्विलेंस कैसा है, इनका पुअर सर्विलेंस था, तो इस वजह से यहाँ पे ये ज़्यादा फैला हुआ है, ठीक है। The this underscore the need of to have system in place that delay, ये क्या डिले और जो सिस्टम, अच्छा यहाँ पे देखो क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये रिड्यूस कर रहा है स्पीड्स को कम करेगा न्यू वेरिएंट को फैलने से, और कैसे फैलने से, कैसे कम करेगा, टेस्टिंग के प्रायर, यानी उन्हें पहले टेस्ट वेस्ट किया जाए, बाकी यहाँ पे क्वारंटाइन करके करना चाहिए एज ए रिकमेंडेड, ठीक है। बाकी ये चीज़ है यहाँ पे धीरे धीरे यहाँ पे एक बार पढ़ लेना इसे, थोड़ा सा थोड़ा सा रह गया, बाकी इसे हम डिस्कस करेंगे कल से अच्छे से एडिटोरियल सेक्शन को। दो एडिटोरियल सेक्शन होंगे हमारे जहाँ पे हम थोड़ा टाइम लेंगे और हर एक चीज़ को कोशिश करेंगे जैसे कॉम्प्रिहेंसिव पढ़ते हैं उस हिसाब से करने की, ताकि कॉम्प्रिहेंसिव हमारा कम टाइम में हो और सही हो जाए, ठीक है। बाकी मिलते हैं आपका कल यहाँ पे। बाकी कोई डाउट रहता है, कोई भी क्वेश्चन रहता है, वो चीज़ आप पूछ सकते हो। आज थोड़ा सा मैंने यहाँ पे बताने के लिए यहाँ पे वीडियो बना दी जल्दी जल्दी, बाकी कल से हम थोड़ा टाइम लेके यहाँ पे करेंगे एडिटोरियल वाले सेक्शन को और मीनिंग को साथ में, जिसमें भी डाउट होता है वो चीज़ यहाँ पे क्लियर हो जाए एक ही वीडियो में, ठीक है। बाकी यहाँ पे इसके अलावा एक रीजनिंग की यहाँ पे सीरीज चलेगी और साथ में इंग्लिश का प्रैक्टिस सेट वाली सीरीज चलेगी, तो दोनों प्रैक्टिस बैच सीरीज यहाँ पे चलेंगी, एक रीजनिंग वाली और इंग्लिश वाली, तो दोनों इंपॉर्टेंट होंगी, वो भी आपका आज या कल से स्टार्ट हो जाएंगे। तो डेली आपका एक ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन वाली सीरीज़ होगी इंग्लिश की और ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन या ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन वाली रहेगी, फिफ्टीन ट्वेंटी ऐसा क्वेश्चन रहेंगे रीजनिंग के, जिसमें क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सही रहेगा और टाइम टेकिंग क्वेश्चन रहेंगे। तो बाकी मिल, मिलते हैं यहाँ पे नेक्स्ट वीडियो में, ताकि धन्यवाद, ठीक है।